Welcome to exam time दोस्तों। आप सभी जानते हैं कि 26 नवंबर के दिन MPPSC छात्रों के द्वारा इंदौर में एक मीटिंग आयोजित की गई थी, जिसमें dharna-प्रदर्शन की आगे की जो रणनीति है उस पर यहाँ पर चर्चा करना था। तो यहाँ पर जो चर्चा की गई है तो उसमें क्या यहाँ पर निर्णय लिए गए हैं वो आपको यहाँ पर बताएँगे और आप लोगों को किस प्रकार से यहाँ पर सहयोग करना है। कुछ लोग यहाँ पर प्रत्यक्ष तौर पर सहयोग करेंगे और जो बाकी लोग यहाँ पर प्रत्यक्ष तौर पर शामिल नहीं हो सकते हैं उन्हें अपना यहाँ पर अप्रत्यक्ष सहयोग यहाँ पर देना है। और जितने भी हमें एम पी के जितने भी हम छात्र हैं सबको यहाँ पर एकजुट होना है, चाहे वो व्यापम के छात्र हों चाहे MPPSC के छात्र हो। तो आपको बता देते हैं किस किस प्रकार की यहाँ पर रणनीति तैयार की गई है। देखिए, सबसे पहले तो आपको ये जानना है कि न्यूज़पेपर की जितनी भी कटिंग है उस पर आपको यहाँ पर भरोसा नहीं करना है। क्यों नहीं करना है? क्योंकि उसमें वैकेंसी आ भी जाती है, उसके बाद में यहाँ पर एग्जाम भी करवा लिए जाते हैं और जब आपको Joining लेना हो तो फिर न्यूज़पेपर वालों से ही आप Joining लीजिएगा, ठीक है। तो जब तक कुछ भी ऑफिशियल नहीं आता है आपको किसी भी चीज़ पर विश्वास नहीं करना है। तो NEYU के बारे में भी आपको जान लेना चाहिए। NEYU क्या है, छात्रों के हित और कर्तव्यों के बारे में हमेशा यहाँ पर मांग उठाता रहता है। तो आपको ये इनका जो Telegram चैनल है वो आपको ज्वाइन कर लेना है। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हम आपको लिंक दे देंगे, तो आपको NEYU से यहाँ पर जुड़ना है, ठीक है। अगर NEYU नहीं होता तो आप सोच के देखिए कि इतनी सारी चीज़ें यहाँ पर नहीं हो पाती, इतने आंदोलन और इतनी सारी जो चीज़ें हैं छात्रों को एकजुट करना ये काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर मुश्किल हो जाता। तो अब देखिए यहाँ पर 26 नवंबर के दिन यहाँ पर क्या-क्या निर्णय लिए गए हैं छात्रों के द्वारा कि आगे की किस प्रकार से यहाँ पर प्रोसेस करेंगे, और कुछ चीज़ें यहाँ पर नहीं लिखी है तो वो भी हम यहाँ पर आपको बता देते हैं कि अब क्या है, MPPSC और एम पी PEB वाले जितने भी छात्र हैं सारे को यहाँ पर एकजुट होना है। उसके बाद में Telegram चैनल आपको ज्वाइन करना है और ट्विटर कैंपेन यहाँ पर चलाया जाएगा, तो जिसमें अगर कोई छात्र यहाँ पर प्रत्यक्ष तौर पर शामिल नहीं हो सकता है तो उसे क्या करना है, वहाँ पर ट्वीट करते रहना है, ठीक है। तो जितने भी छात्र हैं वो सभी अपना ट्विटर अकाउंट यहाँ पर बना लीजिए। तो अब देखिए यहाँ पर क्या है कि आज की मीटिंग का जो मुख्य उद्देश्य आंदोलन, dharna-प्रदर्शन व आगे की कार्रवाई के बारे में अभ्यर्थियों की प्रतिक्रिया जानना व सुझाव लेना था, जो दोनों ही चीज़ें आज अच्छी हुई है, ठीक है। तो काफ़ी छात्र वहाँ पर आ चुके थे, तो इसी प्रकार का आपका यहाँ पर सहयोग मिल, मिलते रहना चाहिए। अगर आप यहाँ पर अब रुक गए तो इस, ये समझिए कि इतनी सारी जो हमारी मेहनत है वो पूरी यहाँ पर पानी में चली जाएगी। तो अब आपको यहाँ पर रुकना नहीं है, अगर हम सब प्रयास करते रहेंगे तो यहाँ पर सारी चीज़ें होती रहेगी। और बाकी आपके जितनी भी जैसे कि तैयारी वगैरह भी हैं वो भी आप यहाँ पर करते रहिए, ठीक है। तो अपने पास में जो मोबाइल है उसका भी आप थोड़ा सा यहाँ पर सही उपयोग यहाँ पर कीजिएगा। अब देखिए यहाँ पर क्या-क्या थोड़े से निर्णय लिए गए हैं उनके बारे में हम यहाँ पर देखते हैं कि अब आंदोलन जब भी किया जाएगा अनिश्चितकालीन किया जाएगा, ठीक है। तो अभी यहाँ पर छोटे-छोटे मूवमेंट चलाए गए थे, अब यहाँ पर क्या किया जाएगा, अब यहाँ पर अनिश्चितकालीन आंदोलन की यहाँ पर तैयारी हो रही है और इसकी तारीख हमारे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म से आपके बीच उपलब्ध करा दी जाएगी। और नेक्स्ट पॉइंट ये है कि अब हम तीन दिशाओं में आगे बढ़ेंगे। इसके लिए तीन टीम यहाँ पर गठित की जाएगी। एक टीम विधिक विधिक दिशा में प्रयास करेगी और दूसरी टीम यहाँ पर सोशल मीडिया पर पहुँच बढ़ाएगी, ठीक है। तो सोशल मीडिया पे आपको जितने भी छात्र हैं, सोशल मीडिया पे तो सबको यहाँ पर Active रहना ही है। यहाँ पे आपको जब भी ट्विटर कैंपेन यहाँ पर चलाया जाएगा, जो भी हैशटैग चलाया जाएगा, उसको आपको यहाँ पर ट्रेन करवाना है। ये आपकी पहली यहाँ पर जिम्मेदारी हो जाती है, क्योंकि अभी जो ट्विटर है, ट्विटर के माध्यम से आप बड़े बड़े लोगों तक यहाँ पर अपनी बातें यहाँ पर पहुँचा सकते हो। उसके बाद में यहाँ पर लगातार लगातार मुद्दे उठाएंगे और लोगों को जागरूक करेगी। तीसरी टीम फिजिकल आंदोलन को यहाँ पर लीड करेगी, ठीक है। तो जो फिजिकल आंदोलन में शामिल होंगे तो वो यहाँ पर फिजिकल आंदोलन को लीड करेंगे। और उसके बाद में यहाँ पर नेक्स्ट है कि dharna-प्रदर्शन के लिए सबसे पहले अनुमति ली जाएगी एवं स्थान निर्धारित किया जाएगा। अनुमति प्राप्त होने पर dharna-प्रदर्शन शुरू कर दिया जाएगा। इसके लिए भंवरकुआं क्षेत्र में जागरूकता अभियान चलाया जाएगा और कोचिंग संस्थानों व लाइब्रेरी जाकर शिक्षकों व अभ्यर्थियों का समर्थन मांगा जाएगा। नेक्स्ट है कि आंदोलन में कोई भी शिक्षक या यूट्यूबर लीड नहीं करेगा, ठीक है। तो यहाँ पर अभी जितने भी यूट्यूबर आएंगे तो वो क्या है, यहाँ पर जो भी छात्र हैं छात्र ही रहेंगे, ठीक है। और एक NEYU का जो ऑफिशियल यूट्यूब चैनल है उसे भी आपको यहाँ पर सब्सक्राइब कर लेना है। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हम यहाँ पर आपको लिंक दे देंगे। यहाँ कार्य सिर्फ अभ्यर्थी ही करेंगे, इनका सिर्फ सहयोग लिया जाएगा। तो जितने भी यूट्यूबर हैं या फिर जितने भी शिक्षक हैं जिनके भी यूट्यूब चैनल बने हैं तो उनका यहाँ पर सहयोग लिया जाएगा, उन्हें यहाँ पर सभी को यहाँ पर साथ देना है। उसके बाद में यहाँ पर आंदोलन व अन्य कार्यों के लिए कोचिंग संस्थानों से फंड एकत्रित किया जाएगा, लेकिन यदि कोचिंग संस्थानों से पर्याप्त फंड नहीं मिलता तो छात्रों से भी सहयोग मांगा जाएगा। इस संबंध में पूर्ण पारदर्शिता यहाँ पर बरती जाएगी, ठीक है। तो आप अपनी यहाँ पर इच्छा अनुसार जो भी छात्र यहाँ पर किसी पे कोई दबाव नहीं है, जो भी छात्र यहाँ पर सहयोग करना चाहते हैं तो वो अपना किसी भी प्रकार से यहाँ पर सहयोग कर सकते हैं। तो वो सब आपको जो Telegram ग्रुप है वो आपको ज्वाइन करना ही है। तो जितने भी एमपी के छात्र हैं उन्हें सबको जो NEYU का जो ऑफिशियल Telegram चैनल है वो ज्वाइन करना ही है, ठीक है। तो आप अगर आने वाले समय में आप में भी कुछ, आपको भी कुछ प्रॉब्लम यहाँ पर आ सकती है, जैसे कि आप देख रहे होंगे कि जेल प्रहरी का भी अभी यहाँ पर रिजल्ट नहीं आ रहा है, ठीक है। तो इस प्रकार से जितने भी मुद्दे हैं वो अब NEYU के द्वारा ही यहाँ पर उठाए जाएंगे और आपकी मांग भी यहाँ पर उठाई जाएगी, ठीक है। अगर NEYU, ये मान के चलिए NEYU नहीं होता तो इतनी सारी चीज़ें यहाँ पर नहीं हो पाती, है ना। कोई भी व्यक्ति एक दो बार करता और अपने काम के लिए या फिर अपने फ़ायदे के लिए यहाँ पर काम करता। बाकी ये जो संगठन है ये छात्रों का ही संगठन है। यहाँ पर कोई भी यानी कि कोई भी यहाँ पर एक के सिवा यहाँ पर ये जो चैनल है ये नहीं चलता है, यानी कि सभी छात्र यहाँ पर लीड करते हैं। उसके बाद में dharna-प्रदर्शन में कई कई तरह की रचनात्मक गतिविधियां की जाएगी, जैसे ताली थाली बजाना, रैली निकालना और मंत्री विधायकों को ज्ञापन सौंपना। तो यहाँ पर अब जितनी भी प्रोसेस है सारी प्रोसेस एक साथ चलेगी, आंदोलन भी चलेगा, ज्ञापन का जो प्रोसेस है वो भी यहाँ पर चलेगी और ट्विटर कैंपेन भी यहाँ पर चलाया जाएगा। और भी जितने यहाँ पर चीज़ें हो सकती है वो सब यहाँ पर की जाएगी। यानी कि अब यहाँ पर गवर्नमेंट के नाक में यहाँ पर बिल्कुल दम करके रखना है, क्योंकि अब हमें यहाँ पर रिजल्ट चाहिए, नोटिफिकेशन यहाँ पर चाहिए। क्योंकि अभी देखिए आप यहाँ पर धीरे धीरे आपको 4 साल यहाँ पर हो गए हैं, काफ़ी लोगों को काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर समस्या आती है।
तो अब आपको यहाँ पर समझ जाना चाहिए कि गवर्नमेंट क्या है, यहाँ पर किसी भी प्रकार से 2023 तक यहाँ पर रिजल्ट जारी करने की मंशा में नहीं है। तो अब आपको क्या है, यहाँ पर ये कार्य करना है। उसके बाद में MPPSC व एमपीपीबी के संबंध में मांगे रखी जाएगी। और नेक्स्ट है, विधिक दिशा में उच्च न्यायालय में उच्च न्यायालय में याचिका अभी सिर्फ रोस्टर नियमों नियमों एवं आरक्षण केस को लेकर लगी है और ये किसी ऐसे अभ्यर्थी द्वारा नहीं लगाई गई है जिसने मेंस दिया हो। इसलिए अधिवक्ताओं से बात करके मेंस 2019 व प्री 2020 के अभ्यर्थी अभ्यर्थी रिजल्ट के लिए याचिका लगाने की दिशा में प्रयास करेंगे। ठीक है, तो अभी यहाँ पर किसी भी ऐसे व्यक्ति के द्वारा याचिका नहीं लगाई गई है जिसका अभी 2019 का जिसने मेंस लिखा है, है ना। तो उन्हें भी यहाँ पर अगर वो लगाते हैं तो ये चीज़ें क्या है, इतनी सारी चीज़ें यहाँ पर करने की भी आवश्यकता यहाँ पर नहीं पड़ती, कुछ ना कुछ यहाँ पर सॉल्यूशन बताया जाता है हाई कोर्ट के द्वारा भी। तो अभी आप में से भी कोई विद्यार्थी ऐसे हैं जिन्होंने MPPSC का जो मेन्स का 2019 का मेन्स लिखा है तो वो यहाँ पर याचिका जरूर लगाए। नेक्स्ट है कि उक्त संबंध में सुप्रीम कोर्ट जाने पर भी यहाँ पर सुझाव लेंगे, यानी कि सारी प्रोसेस यहाँ पर चलती रहेगी। रिजल्ट के संबंध में आज वल्लभ भवन में भी वरिष्ठ अधिकारियों से मुलाकात की है, उसका भी भी यही निष्कर्ष निकलता है कि लंबा dharna-प्रदर्शन करना होगा और या जल्द सुनवाई के लिए अपील करनी होगी। ठीक है, आगे की संपूर्ण जानकारी हमारे सभी सोशल प्लेटफॉर्म पर उपलब्ध करा दी जाएगी। Twitter, Facebook, Telegram, Instagram, YouTube पर सर्च करें। आप जहां भी हो, जो भी सोशल मीडिया आप यूज़ करते हो, फेसबुक हो, ट्विटर हो, Telegram हो, तो वहाँ पर सभी पे आपको NEYU फॉर इंडिया सर्च कर लेना है, तो आपके सामने यहाँ पर ऑफिशियल चैनल आ जाएगा। ठीक है, तो ये सब चीज़ें ये यहाँ पर निर्णय लिए गए हैं, ऐसी यहाँ पर प्रोसेस है। उसके बाद में यहाँ पर अभी क्या है, जबलपुर में जबलपुर में यहाँ पर मीटिंग है एक दिसंबर को और उसके बाद में यहाँ पर तीन दिसंबर को। ठीक है, तो छः दिसंबर के पहले पहले वहाँ पे भी आंदोलन की शुरुआत जबलपुर से ही यहाँ पर होने वाली है। ठीक है, तो आपको क्या करना है, NEYU का जो ऑफिशियल Telegram चैनल है वहाँ पर जुड़ जाना है। जितनी भी आगे की जो प्रोसेस है, जानकारी है, वो आपको वहीं पे मिलती रहेगी। ठीक है, तो देखिए जैसे कि ये दैनिक भास्कर में भी छप गया है। उसके बाद में यहाँ पर थोड़ा सा यहाँ पर देखिए क्या क्या अभी समस्या है कि जैसे कि समय है कुछ करने का, साथ उठने का, तो यहाँ पर आपको ये थोड़ी सी ये बातें यहाँ पर समझ लेना है। तो वीडियो को पोस्ट करके आप यहाँ पर देख सकते हो, या फिर हम थोड़ा सा यहाँ पर बता देते हैं कि गत तीन वर्षों में मध्य प्रदेश में एक भी भर्ती प्रक्रिया पूर्ण नहीं हो पाई है। वर्तमान सरकार की प्राथमिकताओं में प्रदेश के युवा अभ्यर्थी कभी रहे ही नहीं है। उनके स्थान पर माननीय मुख्यमंत्री जी कभी उपचुनाव, कभी रैलियां, कभी किसी अन्य कार्यक्रम का आयोजन करते देखे गए हैं। गेट द्वारा MPPSC संबंधित फाइल लटका दी जाती है और जबकि स्टेशन के नाम बदलने से लेकर कमिश्नरी सेवाओं के प्रारंभ किए जाने वाले मामले तुरंत यहाँ पर निपटा दिए जाते हैं। संभावित कोविड की तीसरी लहर यदि आती है तो पहले ही तीन सालों में चल रहे कोर्ट केस और लंबित दिशाओं पर नकारात्मक प्रभाव पड़ता तय है। ठीक है, तो अभी यहाँ पर थोड़े से क्या है, कोविड की तीसरी लहर का भी यहाँ पर सुनने में आ रहा है, तो हो सकता है कि आपके एग्जाम और ज़्यादा लेट हो जाए, तो एग्ज़ाम लेट ना हो इसके लिए अभी आपको यहाँ पर प्रयास करना चाहिए। केस और लंबित भर्तियों पर नकारात्मक प्रभाव पड़ता है। अतः अभ्यर्थियों को अपने भविष्य को दृष्टिगत रखते हुए अब खुलकर विरोध की रणनीति अपनानी चाहिए, क्योंकि तीन वर्ष के लंबे समय में अभ्यर्थियों ने केवल वैकेंसी और एग्जाम का इंतजार किया है। यदि 2021 के लिए MPPSC भर्ती घोषित हो भी जाए तब भी परीक्षा छः माह लटकना और परीक्षा के बाद रिजल्ट घोषित न करना, साथ में न्यायिक प्रक्रिया के बीच अभ्यर्थी पीस जाएंगे। ठीक है, तो यही सब चीज़ें हैं। और अभी जो ट्विटर कैंपेन है उसमें आपको ये वाला हैशटैग यहाँ पर यूज़ करना है, नो वैकेंसी नो वोट। ठीक है दोस्तों, तो देखिए आप यहाँ पर सारी जो प्रॉब्लम है सब जानते हैं, सभी यहाँ पर परेशान हैं, सभी को पता है कि क्या प्रोसेस है, क्या करना है। तो आपको अपनी तैयारी भी यहाँ पर करते रहना है, साथ में आपको आप प्रत्यक्ष सहयोग ना दे सको तो अप्रत्यक्ष सहयोग ही यहाँ पर दे सकते हो। जो भी यहाँ पर आपको काम दिया जाता है वो आप यहाँ पर कर सकते हो। यहाँ पर जैसे कि और भी कुछ ग्रुप में कुछ काम रहते हैं, जैसे कि आप इस प्रकार से कुछ थोड़े से पोस्टर टाइप कुछ बना सकते हो, है ना। तो जो भी चीज़ में आप एक्सपर्ट हो तो उसका आप यहाँ पर सही यूज़ कीजिए। उसके बाद में आपके पास में मोबाइल है, मोबाइल का सही उपयोग कीजिए। ठीक है, तो इस प्रकार के देखिए जगह जगह यहाँ पर आंदोलन करने पड़ते हैं। जब सरकारें जब निरंकुश हो जाती है तो उन्हें फिर सीधे रास्ते पर लाने के लिए इस प्रकार की यहाँ पर प्रक्रिया करनी पड़ती है। और ये जो पूरी जो चीज़ें हैं ये लोकतांत्रिक पद्धति के आधार पर ही है। ठीक है, इसमें कोई भी हिंसा भड़काने वाली कोई यहाँ पर चीज़ें नहीं है। तो ये आपको यहाँ पर अपने हक के लिए तो खुद को ही यहाँ पर आवाज़ उठानी होगी, कोई यहाँ पर आपके लिए आगे नहीं आएगा। ठीक है दोस्तों, तो ये आपको हमने यहाँ पर समझा दिया है क्या चीज़ें हैं। और बाकी के अन्य जानकारी के लिए आप NEYU का जो ऑफिशियल Telegram चैनल है वो आप यहाँ पर ज्वाइन कर लीजिए, तो वहाँ पर आपको और जानकारी मिल जाएगी। तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक यहाँ पर दे दी जाएगी।